कौन है मोहित पांडे, जिन्हें Ayodhya के पुजारी के तौर पर किया गया चयनित? कैसे हासिल की इतनी बड़ी उपाधि? क्या मोहित पांडे ही करेंगे राम मंदिर में रामलला की पूजा? और
गाजियाबाद के Dudheshwar Ved विद्यापीठ के विद्यार्थी मोहित पांडे Ayodhya में राम मंदिर के पुजारी होंगे। मोहित पांडे का राम मंदिर के पुजारी के रूप में चयन किया गया है। जानकारी के मुताबिक मोहित ने सात साल तक अध्ययन किया और साथ ही तिरुपति स्थित तिरुमला तिरुपति देवस्थानम से संबद्ध श्री वेंकटेश्वर वैदिक विश्वविद्यालय से स्नातक कर शास्त्री की उपाधि हासिल की। इसके बाद 2023 में मोहित पांडे ने सामवेद का अध्ययन करते हुए मास्टर डिग्री हासिल की है। वह रामानंदीय परंपरा के विद्वान भी हैं और उन्हें वेद, शास्त्र और संस्कृत में विशेषज्ञता भी प्राप्त है। मोहित पांडे को गाजियाबाद के दूधेश्वर विद्यापीठ में दूधेश्वर नाथ मठ महादेव मंदिर में महंत, पंच दशनाम जूना अखाड़ा के अंतर्राष्ट्रीय प्रवक्ता, दिल्ली संत महामंडल के राष्ट्रीय अध्यक्ष व यूनाइटेड हिंदू फ्रंट के अध्यक्ष श्री महंत नारायण गिरी महाराज की देखरेख में विधा अध्ययन का मौका भी मिला था। Ayodhya में राम मंदिर के पुजारी के तौर पर चयन स्थानीय लोगों का कहना है कि यह उनके लिए गर्व की बात है। Ayodhya में भव्य राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की जाएगी। मंदिर में भगवान राम की सेवा के लिए पुजारियों की नियुक्ति होनी थी, जिसके लिए देश भर से 3000 वेदार्थियों और पुजारियों का इंटरव्यू लिया गया था। इसमें 30 वर्ष तक के विद्यार्थी इसमें हिस्सा ले सकते थे। इंटरव्यू के बाद 50 विद्यार्थियों का चयन राम मंदिर के पुजारी के रूप में किया गया है। इनमें श्री Dudheshwar Ved विद्यापीठ के विद्यार्थी मोहित पांडे भी शामिल हैं। कई सौ साल बीत जाने के बाद अब उत्तर प्रदेश राज्य के Ayodhya में भगवान श्री राम का विशाल मंदिर रामलला की भूमि पर ही बन रहा है। इस मंदिर का उद्घाटन साल 2024 में 22 जनवरी के दिन होना है और उसके पहले मंदिर कमेटी के द्वारा पूजा पाठ के लिए पुजारी की भर्ती भी निकाली गई थी, जिसमें कई पुजारियों का चुनाव हुआ है, जिसमें प्रमुख नाम मोहित पांडे का है, जिनकी उम्र सिर्फ 22 साल के आसपास में ही है। मोहित पांडे हमारे देश में वर्तमान में चर्चा का विषय बने हुए हैं।